गीता में है सागत सी गह राई है बर्मत सी उचाई कर सके पखान को इसका इतनी शम्ता किसने पाई श्रोता मने यूं तो मुखवत गीता का पुटेक्स लोग अपने आव मेंनी सिख्षा का सागत समाहि किये हुए है लेकिन समय रिखा में अबने होने के कारण मैं आपसे उनी स्लोग को पुशा जा परना जाओंगा जिनोंने मेरे जिवन पर अत्य अधिक प्रभाव लागा है अर्गाट मैं अपने पहले स्लोग के लागे पढ़ना जाओंगा मेरा प्रथम स्लोग के लोगा जाओंगा जाओंगा जावानत उदवाने सर्वत संपलूत उदके तावाम सर्वेशु वेदेशु ब्रामरस्य विजानत अर्थार शिखिष्न रजुन से कहते हैं कि है रजुन चारों से प्रिपुन दलाश्यम मिल जाने के पाद एक वनुषय का छोटे दलाश्यम में इतना प्रियोजन रह जाता है ब्रह्म पो, त्ट्वों में जानके वाले प्रहमड़ का, समश्य वेदों में भी इतना ही प्रयोज़ रहे जाता है अर्थाथ felluy जिसमें ब्रह्म पो तत्वों में जान लिया उसके वेदों की, कोई अश्यक्ता नही होती श्रीकिष्ण अर्जुन को करम का महस्तों पताते हुए कहते हैं कि हे अर्जुन समस्तमें नपड़कर ही तुम्हे सब्सक्रामिले ऐसा ज़रूरी लगे यह गलत है करम योग तो ऐसे पड़े सागर की तरह है कि अजर मिल गया तो तुम्हें चोटे तालावों की आविश्चता जते हैं ।Are ऐसे के साथ श्रीपिष्ण अर्जुन कि शुषे क्रम को मैं तो बथाते हुआ कहते हैंगी कर्मने वाजिका राक्षिदे माकले शुपदाजयने माकरम कर्थे दुपना माते संको स्कर्मानी गोर्ण संकुष्ट बादनी अत्ता से कि श्टशन से कहते हैं कि यह मात तेना वगिव़ कर्म पल अज़िकार है उसके और अनलुकर तेरा कोई अजिकार नहीं है कुछ बथे अज़िवश्वर कि शॉपना हमें कर्म में कभी भी फिल की बावना गत्रब लेकिन ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि तो कर्म भी ना करे तुझे प्रब करम करना है लेकिन फल की बावना किये भी ना इसकाम भाव से किया गया करम इश्रेकर होता है। अगर करम के साथ फल की भाव में जुड़ी होगी तो वैश्रेकर ना होकर फल को प्राफ्ट करने कि एक तृष्णा बन जाता है। जो कि सही नहीं। इसलिए हमें करम तो करना है। लेकिन फल की इच्छा अभी नहीं जब ही। करम हमेशा विसकाम भाव से किरना ज़िए। जभी वैश्रेकर भी होता है। और वही हमें अच्छा भाव देता है। इसे के साथ में में अगले स्लोग यागर बढ़ना चांगा। कि प्राज़ों जाती जेगा। मेरा किष्णा स्लोगत्या जोगा अर्तारिष्पा स्लोग है। योगस्थ दुरु कर्मने संग्वं जाधानन जया। सिद्ध्य सिद्ध्यो समुभुत्वा। संग्वं योग उच्यादे। संग्वं योग जया दे। अर्थाथ, श्रीकिष्व में जुट से कहते हैं कि हेजर जए तुम्हें आशिप्धी को जाबकर, शिप्धी और आशिप्धी में समाच होते वाला होकर, कर्तव में सिद्ध होते हुए, कर्तव में गर्मों होकर, संग्वं योग है। अर्थाथ, जो कुछ भी किया जाए, उसके पूर्ण होने, ने होने, तो उसको परने पर क्या फल मिलेगा, इसमें सुभाव रख, इसमें आशिक्ती बद रख, अगर कर्म में आशिक्ती होगी, तो कर्म में केवल दुख ही दुख होगा, अगर तू अपने पराएं सुख दुख जैसे बंदों से बुख्य होकर, रहना सीख लेगा, तो वही तेरे लिए योग है, और वही तेरे लिए संग्वं है, और वही तेरे लिए सही है, अगर त तो तुझे सफंदार शरूर मिलेगी इसी के साथ मागनिवानी को अबराम देने हुए इस मत से और आप सभी से इजादत चाहुआ और बस इतना ही कियाना चाहुआ इससे परे कुछ भी नही संसार का अबिस्तार है जैसे माला में मौती इसमें उठा संसार है रादे रादे जै किशना तर्यावाद